चार रोटी का पुन्य राजा की संपत्ति पर भारी नमस्कार दर्तक बंदुओं आपका अपने चेनल सत्वीर ओफिशन में एक बार फिर से स्वाधत है मित्रो बहुत समय पहले की बात है एक छोटे से राज्य में एक न्याय प्रिये और दयालू राजा राज्य करता था राजा अपनी प्रिजा की भलाई और सेवा में विश्वाफ रखता था उसका मानना था कि राज्य की संपत्ति और उसका वैभव तभी सारतक है जब प्रिजा सुखी और सम्रद्ध हो लेकिन समय के साथ राजा को यह गलत फेमी हो गई कि उसकी संपत्ती ही सबसे बड़ी सकती है और वही उसे महन बनाती है राजा का नाम प्रताब सिंग था उसके महल में बेसुमार धंदोलत थी सोने चांदी के बरतन, कीमती जवारात और अंगिनित खजाने, महल के चारों और सोने के सिंगासन, रत्म जडित परदे और नक्का सिदार दर्वाजे उनकी सान और रुत्वे का प्रदर्शन करते थे राजा को अपने इस वैभों पर बहुत गर्ब था, और समय समय पर वहे अपने मंत्रियों और सलाकारों को याद दिलाता रहता था, कि उसकी संपत्ति से बड़ा कोई नहीं एक दिन राजा के दर्वार में एक सादू आया, सादू दिखने में सादारा था, लेकिन उसकी आँखों में गहरा ज्यान था, उसने राजा से कहा राजन, संसार में धन संपत्ति से भी बड़ी एक सक्ति है, राजा हस पड़ा और बोला, इस से बड़ी कौन सी सक्ति हो सक् मेरे पास सोने चांदी हीरे मोते और अंगिनत दौलत है सादू ने सांती से उत्तर दिया राजन पुन्य की सकती धन से कही अधिक है पुन्य का एक छोटा सा अंस भी अनमोल होता है और उसके तुलना में आपकी संपत्ति कुछ भी नहीं है राजा को सादू की बात सुनकर हसी आई और उसने कहा अच्छा तो तुम यह कहना चाते हो कि पुन्य मेरी संपत्ति से भी भारी है मैं इसे कैसे मानू सादू ने मुस्कुराते हुए कहा अगर आप चाहे तो इसे प्रमानेद किये जा सकता है राजा ने उत्षक साद से पूछा कैसे सादू ने उत्तर दिया आप अपनी संपत्ति और पुन्य की ताकत की परिच्छा कीजिए अपने खजाने से कुछ धन निकालिए और देखिए कि वहें आपको क्या दिला सकता है और फिर मैं आपको दिखाऊंगा कि चार रोटियों का पुन्य कैसे आपकी सारी संपत्ति से भी भारी पड़ सकता है राजा को यह चुनोती रोचक लगे उसने अपने मंत्रियों को बुलाया और खजाने से धेर सारा धन निकालने का आदेश दिया सोने की ठालियों में हीरे मूती चांदी के सिक्के और जवारात रखे गए राजा ने कहा अब देखता हूँ कि यह पुन्य इससे कैसे भारी होगा साधू ने राजा से कहा कल सुवे में आपको एक व्यक्ति से मिलवाऊंगा जिसने पुन्य कमाया है तब आप देख सकोगे कि कैसे पुन्य आपकी संपत्ति से भारी है अगले दिन साधू राजा को एक गरी व्रद महिला के घर ले गया वह महिला अकेली रहती थी और उसकी इस्तिसी बहुत दैनिय थी लेकिन साधू ने बताया जहे व्रद्धा पृति दिन चार रोटियां बनाती है दो रोटियां वह अपने खाने के लिए रखती है और बाकी दो रोटियां भूखे को दान कर देती है उसका यही पुन्य आपकी संपत्ति से भारी है राजा को यकीन नहीं हुआ उसने कहा यह कैसे संभव है इस गरीब महिला की चार रोटियों का पुन्य मेरे ख़जाने से भारी कैसे हो सकता है साधू ने कहा यदि आप चाहे तो इसे परक सकते हो साधू ने व्रद्धा से कहा मा आज तुम्हारी बनाई चार रोटियां हमें दे दो व्रद्धा ने सेहर चार रोटियां साधू को दे दी साधू ने उन चार रोटियों को राजा के सामने रखा और फिर राजा की संपत्ति को भी मंगवाया अब राजा और उसके दरवारी उच्शुक थे कि उसके आगे क्या होगा साधु ने एक तराजु मंगवाया और पड़्ले में चार रोटियां रखी और दूसरे पड़्ले में राजा की सारी संपत्ति सोना चांदी हीरे मोती राजा और दरबारी यहे देखकर इस्तब रह गए की चार रोटियों का पड़्डा भारी हो गया साधु ने कहा देखा राजन पुन्य हमेशा भारी होता है यहे तार रोटिया उस व्रद्द का पुन्य का पिर्टीक है जिसने अपनी भूप को भुला कर दूसरों को अन्द दिया अपनी संपत्ती चाहे कितनी भी बड़ी क्योंने हूँ लेकिन पुन्य के सामने उसका कोई मोल नहीं है राजा ने यहे चमतकार देखा और उसकी आखे खुल गई उसे एसास हुआ कि सच्ची महनता संपत्ती में नहीं बलकि दूसरों की सेवा में ही है उसने अपने घमंड को त्याद दिया और सादू से चमा मांगी राजा ने प्रण लिया कि अब से वहे अपनी संपत्ती का उप्योग प्रजा की भलाई और जरूरत मंदों के लिए मदद के लिए करेगा सादू ने राजा को आसिवाज दिया और कहा ही राजन सच्ची सक्ती पुन्य में ही है धन्य और संपत्ती छणक है लेकिन पुन्य का फल चिरिस्टाई होता है राजा ने अपने जीवन में इस सच्चाई को अपनाया और अपने राज में खुसाली और समर्दी फैलाने का काम शुरू किया उसने अपनी संपति से गरिभों की मदद की भूकों को भोजन दिया और जरूरत मंदों के लिए आश्ट्रे बनवाया धीरे धीरे उसके राज्य में हर व्यक्ति सुखी और संतोष्ट हो गया इस प्रकार सादू के उपदेश और ग्रद्धा की चार रोकियों के पुन्न ने राजा की संपति पर भारी पढ़ते हुए उसे जीवन का सबसे बड़ा सबक सिखाया कि सबसी संपति पुन्न में ही नहेत होती है तो प्रिया दर्सक बंदू उम्मीद है आपको यह कहानी कथा इस्टोरी जरूर पसंद आई होगी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि जब भी हम ऐसी ही रोचक कहानी कथा इस्टोरी वीडियो डाले तो सबसे पहले आप देख सकें वीडियो में अंतक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धहनवाद